हम इंडियंस को लजीज खाना दिखता नहीं कि बस मुंह में पानी पहले ही आ जाता है। और बात करें नॉन वेजिटेरियंस की तो उनके सामने मटन चिकन की तमाम वैरायटीज रख दें तब तो उनसे बिल्कुल कंट्रोल नहीं होता, लेकिन मटन खाने वालों के लिए अलर्ट। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नबीला उरूज और आप देख रहे हैं AajKiKhabar। क्या आप भी मटन के शौकीन हैं? अच्छी बात है, लेकिन कहते हैं ना कि हर चीज की अति हमेशा नुकसान ही पहुंचाती है और मटन का ज्यादा सेवन करना किस तरह हानिकारक हो सकता है, इस पर स्टडी करी है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट्स ने। दरअसल हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की स्टडी के मुताबिक red meat हफ्ते में दो बार खाने से आपको डायबिटीज का खतरा बढ़ जाता है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि red meat में गाय का मांस यानी कि बीफ, सुअर का मांस पोर्क, बछड़े का मांस, हिरन का मांस और बकरी का मांस जिसे मटन शामिल होते हैं। Coming back to Harvard University की स्टडी, दरअसल इस स्टडी में लाल मांस और टाइप टू मधुमेह यानी कि टाइप टू डायबिटीज के बीच खतरनाक कनेक्शन देखा गया था। इस स्टडी के लिए करीब दो लाख से ज्यादा लोगों ने भाग लिया। छत्तीस वर्षों तक हर दो से चार साल में ये एनालिसिस किया गया। इस दौरान बाईस हजार से अधिक लोगों को टाइप टू डायबिटीज हो गया। रिसर्चर्स ने अपनी रिपोर्ट में यह भी बताया कि लाल मांस न खाकर आप इसकी जगह प्लांट बेस्ड प्रोटीन सोर्सेज जैसे नट्स और बीन्स या फिर मामूली मात्रा में डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे कि दूध, दही खाएं। इससे टाइप टू डायबिटीज का खतरा कम होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अब मुझे यानी नबीला उरूज को दीजिए इजाजत और इस तरह की तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए AajKiKhabar के साथ।